सिंगरोली चुले के वैठन सामुदाइक भवन में पूर्व प्रधान मंतरी स्वर्गिया अर्टल विहारी वाजपई के जन्म दिन पर किसान सम्मान नेधी का आयूजन किया गया जिसमें प्रधान मंतरी नरींद्र मोदी द्वारा वीडियो कांफरेंसिंग के माध्यम से कारिक्रम में उपस्त हजारों किसानों को संबोधत किया गया अपने संबोधन में प्रधान मंत्री ने कहा कि विपक्षी पार्टिया भ्रहम फैला रही है। नया किसान कानून अच्छा है इससे किसी को नहीं डरना चाहिए नया कानून किसान के हित्म है। कारिकरम के मुख्याती थी सिंगरोली विधायक रामललू वैस ने कहा कि किसानों के खाते में प्रधान मंत्री ने एक क्लिक के माध्यम से पैसा ट्रांसफर किया। यह कानून किसानों के लिए अच्छा कानून है। कॉंग्रेस सहीत आम आदमी पार्टी माक्सवादी कम्यूनिस्ट पार्टी राजनीती कर रही है भ्रहम फैला रही है। प्रधान मंत्री की वीडियो कॉन्फरेंसिंग के द्वारा संबोध हनके बाद लाडली लक्ष्मी योश्ना के हिद ग्रहियों को चेक वितरित किया गया और किसानों को रंड़ पूस्तिका भी वितरित की गई। ब्यूरो रिपोर्ट दबंग निउस। सब्सक्राइब के लिए यहरासी अभी बताएं कि जा रहा है यह आती अती उत्तम है क्योंकि हमको जबुरुत पड़ने पर वह मिल जा रहा है। क्यानून को लेकर उन्होंने का ब्रहम मेन रहें कि जो तीनों कानून बने हैं उसमें कहीं नहीं है चाहिए मंडी वे शकते हों और और यहीं करार नामा करते हों उसमें भी करेंगे तो आपको बेनिफिट है उत्त पादन जिस खेतमें नहो और उसका इक्रार नमा पहले हो व्हाया है को भूस हित्य ग्राही को पैसा देना है पड़ेगा उस क्रेट का मॉला देना पड़े गा उस से थर्ड तर दे समें महीं क्हा पर्चार कर रहा है किसानों न कुछ लेना देना है